चर्चा करेंगे सलार की रिलीज डेट को लेकर के, जो कि बहुत ज़्यादा वायरल किया जा रहा है दिवाली के टाइम को, मतलब टेंथ ऑफ नवंबर को सलार फिल्म को रिलीज किया जाएगा बोल करके ये डेट को बहुत ज़्यादा वायरल किया जा रहा है। और ऐसा लग रहा है कि नवंबर टेंथ तक हमें सलार मूवी देखने को मिल जाएगा। मतलब नवंबर टेंथ को हम ऐसे नहीं कह सकते जब तक ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं आ जाता, लेकिन उस दौरान, ओके, उस दौरान मतलब नवंबर के 10 तारीख तक, दिवाली के मौके तक, चाहे वो 10 तारीख हो, 11 हो, 12 हो, या ऊपर से 8 हो, 9 हो, जो भी हो, ओके, लेकिन उस दौरान फिल्म को रिलीज किया जाएगा बोल करके एक ये ये इस टाइम को बहुत ही ज़्यादा वायरल किया जा रहा है, बहुत ज़्यादा हाईलाइट किया जा रहा है कि इसी टाइम पर सलार मूवी जो है वो रिलीज होगा बोल करके। लेकिन लेकिन गाइस मैं आपको बताना चाहूँगा इसके इसी इस, इस डेट को लेकर के मुझे बहुत सारा comment आ रहा था कि भाई क्या ये डेट सही है सलार मूवी के लिए, क्या सलार मूवी इस डेट को रिलीज होना चाहिए, क्या सही होगा, आप जरा इसके ऊपर एक वीडियो बनाना। तो गाइस मेरे मेरे ख्याल से देखो 28 सितंबर जो एक ऐसा डेट था जो कि पहली बात तो एक अच्छा वीकेंड मिल रहा था, ओके, 5-6 दिन का मस्त वीकेंड मिल रहा था जहां पे सलार मूवी बहुत अच्छा खासा तगड़ा कलेक्शन कर सकता था, अपनी फर्स्ट वीकेंड में ही एकदम से ज़बरदस्त कलेक्शन कर सकता था। और ऊपर से लियो मूवी आ रही थी 3 हफ्ते बाद, मतलब 20-21 दिन के बाद आ रही थी, ओके, तो इतना बड़ा गैप ना और नहीं है, सच बताएं तो और नहीं है। मतलब वही दिवाली के मौके पर भी फिल्म को रिलीज किया जाएगा तो वहां पे टाइगर 3 है। अगर नवंबर के मिडिल तक भी रिलीज किया जाएगा तो दिसंबर के फर्स्ट, मतलब फर्स्ट दिसंबर को ही है ना, फर्स्ट दिसंबर को ही एनिमल मूवी है। उसके बाद अगर फिर थोड़ा सा लेट करेंगे तो डंकी मूवी आ जाएगी। फिर अगर फिर 24 जनवरी तक चले जाएंगे तो वहां पे तो बहुत सारी फिल्में हैं, गुंटूर कारम है, ये जो गेम चेंजर है, ऐसे करके बहुत सारी फिल्में हैं। तो गाइस 28 सितंबर से मुनासिब रिलीज डेट तो और नहीं है। लेकिन गाइस मैं यहाँ पे एक चीज जरूर कहना चाहूंगा, अभी जो बदनामी चल रही है ना कि जवान को डर करके सलार चला गया, जो कि ऐसी बात नहीं है, हम सभी को पता है। तो गाइस मेरे ख्याल से ना सलार के मेकर्स को नवंबर नवंबर में ही, मतलब चाहे वो कोई भी रिलीज डेट हो, नवंबर के लास्ट हो, मिडिल हो, फर्स्ट हो, जो भी हो, नवंबर में ही सलार मूवी को रिलीज कर देना चाहिए, जो कि अभी बहुत ज़्यादा हाईलाइट किया जा रहा है। और ये लोग पोस्टपोन नहीं करना चाहिए, क्योंकि बार बार किसी फिल्म को पोस्टपोन करने से ना वो फिल्म का रुतबा जो है वो कम होने लगता है, ओके, ऐसा फील होने लगता है कि वो फिल्म में कुछ खास है नहीं, इसलिए मेकर्स डर रहे हैं, ओके। तो गाइस देखो अभी जवान और सलार मूवी क्लैश तो ये नहीं था, लेकिन जो बदनामी चल रही है कि जवान को डर करके, जवान की ट्रेलर देखने के बाद ही सलार मूवी चला गया बोल करके जो बदनामी चल रही है, अगर नवंबर के टाइम को भी ये लोग पोस्टपोन कर देंगे, नवंबर के टाइम को, टाइम को ही ये लोग रिलीज नहीं करेंगे या फिर दिसंबर के टाइम को ही रिलीज नहीं करेंगे, तो क्या होगा ना, ये सिलसिला फिर से जारी रह जाएगा। पहले जवान को डर गया था, अभी टाइगर 3 को डर गया, फिर डंकी को डर गया, फिर एनिमल को डर गया, ऐसे करके ये जो सिलसिला है, ये जो बदनामी का सिलसिला है, ये जारी ही रहेगा। इसलिए मेरे ख्याल से नवंबर के टाइम को ही रिलीज कर देना चाहिए, चाहे वो थोड़ा बहुत गैप क्यों ना मिले। ओके, नवंबर के मिडिल को रिलीज कर देंगे तो 10-15 दिन का गैप मिल जाएगा टाइगर थ्री से और 10-15 दिन का गैप मिल जाएगा एनिमल से, अगर नवंबर के मिडिल तक ये लोग रिलीज करते हैं तो। मेरे ख्याल से दोस्त नवंबर तक ये लोग ये लोग अपना यदि अपना अगर ये काम वगैरह सब कुछ कर रहे हैं, मतलब ये पोस्ट प्रोडक्शन काम जो भी उनका बाकी रह गया है, प्रशांत नील को जो भी खामियां दिखा है फिल्म के अंदर, वो सारा चीज़ अगर कंप्लीट कर पा रहे हैं नवंबर तक, जो कि हाईलाइट किया जा रहा है कि नवंबर तक फिल्म रिलीज हो जाएगा बोल करके, अगर ये सारा चीज़ हो जा रहा है ना तो नवंबर तक फिल्म को रिलीज कर देना चाहिए मेरे ख्याल से। ओके, और ज्यादा डिले नहीं करना चाहिए। और ऐसा होगा तो देखो मतलब हर तरफ से मतलब फायदा ही फायदा है, हर तरफ से अच्छा रहेगा। फायदा तो हम नहीं कह सकते, 28 सितंबर ही फायदा बहुत ज्यादा था और बाकी 28 सितंबर को छोड़ देने के बाद बाकी सारे रिलीज डेट में 28 सितंबर वाला फायदा शायद इन लोगों को नहीं मिलेगा, मिलेगा भी तो लेट होगा। ओके, तो गाइस मैं आपको बताना चाहूंगा कि अगर नवंबर के मिडिल तक या फिर नवंबर के महीने में फिल्म को रिलीज करते हैं तो डार्लिंग प्रभास के फैंस भी खुश होंगे और ये जो बदनामी का सिलसिला चल रहा है ये भी थम जाएगा, है ना। देखो कैसे, देखो अगर नवंबर में रिलीज कर देंगे तो टाइगर थ्री के साथ भिड़त होगा, उसका क्लैश वगैरह होगा, तो ये बदनामी का फिर टाइगर थ्री और एनिमल के साथ भिड़त हो जाएगा। ओके, तो वो दोनों फिल्म के बीच ये फिल्म को रिलीज किया जाएगा तो ये जो बदनामी का सिलसिला है, जो कि सलार मूवी वाकई में एक अच्छी मूवी है और इसको कोई क्लैश की डर नहीं है, ये जो बदनामी का सिलसिला है ये सब कुछ दूर हो जाएगा, सही रहेगा। ओके, और नवंबर में अगर फिल्म को रिलीज करते हैं तो डार्लिंग प्रभास के फैंस लोग जो आ, सालों से, दो तीन सालों से सलार मूवी का इंतजार में है कि सलार मूवी कब आएगा, कब देखेंगे, एक धमाकेदार फिल्म का वाइब्स आ रहा है सलार मूवी को देख करके, सलार मूवी का पोस्टर ये सारा चीज देख करके, तो डार्लिंग प्रभास को बिल्कुल वैसे देखने का जो ख्वाहिश है वो कब पूरा होगा बोल करके दो साल से, मतलब 2020 से मतलब ये लोग इंतजार करके रहे हैं। तो गाइस देखो सितंबर का महीना अभी तो ये पोस्टपोन पोस्टपोन करके चला गया, तो अक्टूबर के नवंबर में अगर ये लोग रिलीज करेंगे तो अक्टूबर के महीने में ये लोग आउटपुट वगैरह छोड़ेंगे बेशक, है ना। तो आउटपुट वगैरह के साथ अक्टूबर का महीना चला गया, नवंबर में डायरेक्टली फिल्म देखने को मिल जाएगा, तो ज्यादा गैप नहीं होगा, ज्यादा गैप नहीं होगा। सलार और डार्लिंग प्रभास के फैंस के बीच ज्यादा गैप नहीं होगा, और ये गैप भी ज्यादा होना सही नहीं है। अगर ज्यादा गैप हो गया ना तो ये लोग मायूस हो जाएंगे, तो सलार मूवी तो भाई हाइप कम हो जाएगा। ओके, तो अभी जो हाइप है ये हाइप को बरकरार रखने के लिए नवंबर में रिलीज करना जरूरी है। अभी जो बदनामी का सिलसिला चल रहा है ये सिलसिला को बंद करने के लिए भी नवंबर में रिलीज करना बहुत जरूरी है। तो गाइस जो ये जो हाईलाइट किया जा रहा है ना कि दिवाली के मौके पर नवंबर के टाइम, नवंबर के महीने में सलार मूवी को रिलीज करने का, गाइस मेरे हिसाब से रिलीज कर देना चाहिए और डिले नहीं करना चाहिए। चाहे तो अक्टूबर में ले आओ, नवंबर तक भी मत जाओ। मेरे ख्याल से मतलब जल्द से जल्द फिल्म को रिलीज कर देना चाहिए, जितना जल्दी हो सके ये लोग अपना पोस्ट प्रोडक्शन काम वगैरह जो भी खामियां देखे हैं फाइनल प्रोडक्ट में वो सारा चीज कंप्लीट करके अक्टूबर या फिर नवंबर तक रिलीज कर देना चाहिए। और जो टू 24 का जो कभी-कभी जो लोग बोल रहे हैं ना, उतने दूर तक नहीं जाना चाहिए। अगर ऐसा हो गया ना तो बदनामी का सिलसिला भी बढ़ जाएगा और डार्लिंग प्रभास और सलार मूवी के बीच गैप भी बहुत ज़्यादा हो जाएगा। ये गैप नहीं होना चाहिए, मायूस नहीं होना चाहिए फैंस। ओके, पहली बात तो मायूस नहीं होना चाहिए फैंस। ओके, तो मेरे ख्याल से दोस्त ये जो दिवाली का टाइम जो बताया जा रहा है टेंथ नवंबर हो गया, डेट को छोड़ो, दिवाली का टाइम जो बताया जा रहा है, दिवाली का मौका जो बताया जा रहा है, उसी टाइम को सलार मूवी को रिलीज कर देना चाहिए लिटरली भाई। ये तो मैं सोचता हूँ, आपको क्या लगता है जरूर comment करिएगा। सलार मूवी को नवंबर में रिलीज करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए, आपका क्या ख्याल है जरूर comment करिएगा। Thanks for watching, have a nice day.